दिखी जब मामला सरकार के संग्यान में आया तो मुकदमा पंजी कित हुआ, गिरबतारी हुई और जो दोसी उसमें पुलिस करमी थे, जो कारवाई नहीं कर रहे थे, वो भी सस्पेंट हुए हैं और सरकार हमेशा गरीबों के साथ, कमजोरों के साथ, मजलूमों के साथ की बद्ध हैं, जिसका उधारण, आपने देखा कि जो सरकार का बुल्डोजर है, वो भी अपना काम कर चुका है, और कर भी रहा है, कर चुका नहीं बलकि कर रहा है, तो कारवाई में कहीं भी सरकार पीछे नहीं है, ऐसे लोगों के खिलाब, चायो कितना भी ताकत वर हो, उसके खिलाब करवाई होगी, जहां तक सवाल वहाँ पतिनी मंडल जाने का है, तो दुपकी घड़ी में सब को जाना चाहिए, इसके साथ ही अखिली के नुसाफ सजा मिलनी चाहिए, लेकिन अगर डिने टेस्ट के बाद आरोब जूते सावित होते हैं, तो इसमें शामिल स पार्टी की सरकार थी, उस सरकार को लोग गुंडों की सरकार कहते थे, जैसे आज एंडिये की सरकार है युपी में तो उसको बुल्डोजर के नाम से लोग जानते हैं, डर है, बुल्डोजर का नाम आने पर करेजा काम जाता है, यह है यह सरकार का भें, समाजवादी पार् सांड की तरफ भूमते थे उनके खिलाब कारवाई नहीं होती थी सरक्षण मिलता था और समाजवादी पार्टी की समू से बोल रही है जब उसी का नेता अपरात कर रहा है अभी हर्दुई का मामला उठा के देखी उनकी ही पार्टी का पूर्व जिलाध्यच अभी उहत्या क कराया वकील का जिसके उपर इतने मुकदमे सदन के अंदर माननी मुक्यमंत्री योगिया जितना जी ने गिनवा दिया जब उनकी सरकार थी तो कोई कारवाई नहीं उसके खिलाब की चुकि वो उनकी पार्टी का एक नेता था तो जो सरकार कारवाई कर रही है अगर उनको भृरुसा नहीं है तो हम तो कहरे हैं कि भागुमार राम भी जब उनके उपर किसिने ताना मारा तो वो भी अपना भेश बदल करके जाकर के को जाच किये थे लेए बांटी कि जाच कर ले उसके भीसे में उनको भी दूद का दूद पानी का पानी पता लग जाएगा एक और एहम सवाज की भास्ति जन्ता पाइटी की जो सरकार है वो सफ़ा वो मुसल्मान और यादों से दुश्मनी रखती है उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमन्थर योगिया जितना आच पर यादों और मुसलिम समुदाय के लोगों से दुश्मनी रखने का रोप लगाया है अब सानसद जी हैं बात करते हैं मुसल्मानों की बात करते हैं यादों की तो यूपी बोर्ड और सिब्यस्सी बोर्ड उसके लिए तमाम इंवर्शिटियां खुली हैं उनको मानता दी गई हैं ये बहुत बड़े रहनुमा बनते हैं तो मुसल्मानों के लिए कांगरेस ने नहीं किया तो चार बार तो सपा की गोर्मेंट थी आप उसमें विधायक थे क्या आपके दिमात में ये बात नहीं आई मुसल्मानों के हिद के लिए कि उत्तर प्रदेश में दूगो इन्वर्शिटी खोल करके मदरसा बोट को वहीं अटेच कर दें वहीं से अगर दिक्कत थी तो मदरसा बोट के सिक्चा निमावली में जो कमजूरी थी कमाई थी उसको संसुधन कर देते ये तो घ्यान नहीं आया जब सरकार चार बर रही तो पूलिस की भरती होती थी या यू का लिजी जब चुनाव आता था तो ये मुसल्मान बोरा का बोरा उड़ देता था जब सरकार बन जाती थी यही सांसाद एंड कमपनी के लोग समाजवादी पाटी के ये मुसल्मानों को खाली जोरा थमा देते खाले जोरा लेके गुम्मो कुछ यह नहीं मिलेगा, पुलिस की भरती हो, खुले आम तांडव किया समाजवादियों ने, और बात करते हैं यादो की, पिछडों में खाली यादो आता है, नाई, गोर्ण, पाल, प्रजा, पति, बिंद, केवट, मला, चौहान, राजवर, सहि आरक, अरक, बंसी, बंजारा, बहलिया, खंगार, जुलहा, दुनिया, सारी, साही, दरजी, फकिर, सब लोग आते हैं, पुलिस की भरती में खाली यादो है क्यों किया अपने भईया, थब नहीं दिखाए दिया उस सांसत को, कि भरती हो रही है तो खाली एक जाती की, चिन क करके, अभी सदन में मुख्यमंत्री जी ने कहा, 86 में 56 SDM खाली यादो, अगर सच बोला जाए तो बुरा लग रहा है, तो ये सच आई है कि पिछडों को, अति पिछडों को, मुसल्मानों को धोका अगर किसी ने दिया, तो कांग्रेस ने धोका दिया, सपा ने धोका दिया बसपा ने धोका दिया, ये लोग बोरा का बोरा वोट लिये, खाली जोरा थमा दिये मुसल्मानों को, अगर पिछडों को कि लेके जोरा घुमो, कुछ बात न करो, कांग्रेस तो कह रहे हैं कि जिस तरह से मुक्समंत्री जी ने सदन में मुसल्मान, 16 आरोपी थे, 16 में से सिर्फ दो, एक मुसल्मान और एक यादव का नाम लिया, उससे पता चलता है, कि मुक्समंत्री जी के दिल में बहुत नफशा है, नफ़रत तो सदन में उजागर हो दो मुहास साप की तरह लोग बोल रहे हैं, लोग सभा के अंदर, वही अखिलेस यादव जी प्रेसवारता में एक पत्रकार का नाम पूछे, उसके बाद उसकी जाती पूछे कि मिसरा, देखो वे मिसरा जी है, वो टीवी बेचलता है, और वही अखिलेस यादव जी जाती 43 जातिया है, सभी जातियों की गिंती की बात करते हैं, अगर सदन के अंदर किसी सांसद ने पूछ लिया जाती, तो बुरा लग रहा है जाती बताने में, बात करोगे जाती वर्जन गरना की, जब जाती पूछी जाएगी, तो आप लोगों को दर्द होता है, नहीं हम जात यह अधिपिछडों का मुसल्मानों का Almighty बन उटने वाले लोग हैं और गुमराख करके ओट लेने वाले लोग हैं हम बार बार कहते हैं कि मुसल्मानों ने जितना जहूम के ओड़ दिया सपा की सरकारा बनाया का ऑवर समय मुसल्मान fragen सरकार बन जाती है तो फिर इन लोगं को खाली जोला चमा देते हैं जाओ जोला लेके पांच साल घुमते रहो कुछ मिलेगा नहीं जोला में फिर टाइम आएगा तो हम बोरा लेके आ जाएंगे सरक्षा की बात करते तो अपने सांसत से इस्थिपा की माम बात करना चाहिए कि उनके सांसत का सहयोगी जो नगर अध्यक्ष रहा है उसको सारक्षण देने वाले कौन हैं सांसत जी ये बात जगजाहिर हो रही है तो उनको अपने सांसत से इस्थिपा लेना चाहिए था और उनको पिडिता की चिंता ना करें सरकार खोचिंतित है, सरकार उसकी सारी बेवस्ता करने को तयार है, वो सिर्फ चर्चा में बने रहने के लिए इस तरह के ट्वीट कर रहे हैं, और कोई बात नहीं है.